आज की इंपोर्टेंट वीडियो में हम फर्माकालोजी के यूनेट नमबर तर्ड को पढ़ेंगे जिसका नेम है ड्रग्स एफेक्टिंग दिगेस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम इस यूनेट में हम ये पढ़ते हैं कि हमारी जी आईटी ट्रेक से रिलेटिड कौन कौन सी डिजीस होती हैं और उनके ट्रेटमेंट के लिए कौन-कौन से ड्रग यूज होते हैं उन ड्रग्स के साइड एफेक्ट क्या है कब हमने कौन सा ड्रग यूज करना है उनके एड़्वर्ट एफेक्ट कौन-कौन से है तो इस यूनेट का फर्स्ट पार्ट आल्डेडी मैं अपने चनल पे explain कर चुका हूँ मेरे चनल पे उसका video lecture है जिसका link मैंने इस video के description में भी दिया है और वैसे भी आप लोग मेरे चनल पे देख सकते हैं अभी हम explain करेंगे इसके second part को और इसका third part जो last part है इस unit का वो भी मेरे चनल पे मौझूद हैं वो भी आप मेरे चनल पे जाता चलो इस unit के जो आपके पास important MCQs है important points हैं जो आपके exam में आ सकते हैं तो उसको भी हम lecture के साथ जो हैं point out करेंगे ताके आने वाले exams में आपके लिए आसानी हो तो हमारे पास हैं gastro intestinal drugs के gastro intestinal drugs या जी आईटी ट्रेक जो के उसके जो drugs हैं तो वो कब use होते हैं वो हमारे पास पैप्टिक अलसर में यूज होते हैं gastro isofigial reflex में भी यूज होते हैं अब पैप्टिक अलसर को explain करेंगे आने वाले स्लाइड में gastro isofigial reflex किसे कहते हैं कि जब आपके stomach का acidic contact वो कह करें वो asofagus की तरफ उपर आए तो इसको कहते हैं GERD और gastro isofigial reflex disease भी कहते हैं चुँ इसे भी reason की वज़ा से वो acid content आपकी asofagus की तरफ उपर आए तो इसको हम कहते हैं GERD इसके बाद नाजिया एंड वोमेटिंग स्पेशिली जब कोई केमेटरेपी करता हैं कैंसर जगेरा के लिए जो chemo drug use करता हैं तो उस दवरान जो नाजिया वोमेटिंग होती हैं उसके द और यह gastro intestinal drugs अब हम explain करेंगे अब हमारे पास हैं peptic ulcer disease peptic ulcer disease किसे कहते हैं peptic कहते हैं जो हमारे पास stomach or ulcer के combine जो ulcer को कहते हैं peptic ulcer अब अगर आपका ulcer असल किसे कहते हैं कि जब stomach की जो internal lining है या intestine की जो internal lining है जो intestine के दीवारों को महफूज रखती हैं किसी भी वज़ा से अगर उसमें injury आ जाए वो खतम हो जाए तो इसको कहते हैं ulcer अगर आपके पास stomach में ulcer हैं तो इसे कहते हैं gastric ulcer अगर आपके पास duodenal जो के intestine का part है उसमें ulcer हैं तो उसको कहते हैं duodenal ulcer लेकिन इन दोनों को combinedly कहते हैं peptic ulcer disease peptic ulcer disease means the sore in the lining of the stomach and duodenum an ulcer in the stomach is known as gastric ulcer while that in the first part of intestine is known as duodenal ulcer तो यह आपके पास जो definitions हैं यह आपके पास exams में आ सकते हैं specially peptic ulcer तो peptic से जो हैं आपका जहन gastric की तरफ जाता हैं stomach की तरफ लेकिन नहीं peptic ulcer disease में आपके पास gastric और duodenal ulcer दोनों आते हैं इसके बार हमारे पास हैं peptic ulcer disease के symptom symptom कहते हैं शिकायात को कि जब आपको peptic ulcer disease होगी तो इस वज़ा से आपको कौन कौन से problem होगे पहला है burning pain in the stomach आपके stomach में burning pain होगा उसके बाद जलन होगी आपके stomach में नाजिया या vomiting आपको हो सकती हैं नाजिया कहते हैं मतली आना मतलब कि आपका जो हैं किसी चीज किकाने का दिल नहीं करेगा vomiting भी आपको हो सकती हैं weight loss आपको होगा weight loss इसे होगा इसलिए होगा कि एक तो आपकी stomach और intestine की absorption जो हैं वो disturb होगी दूसरा है कि जब आपको नाजिया vomiting आती हैं तो आप जो हैं कोई चीज कान नहीं सकते और जब आपका input intake कम होगा तो जहरी बाते आपका weight loss भी हो सकता है इसके बाद anemia आपको हो सकती हैं, anemia किसे कहते हैं blood deficiency को कहते हैं तो anemia क्यों होता है, anemia इसलिए होता है कि इसमें आपके पास एक क्यों होते हैं, milina होता है मलीना ये कि जब आपके पास किसी परसन को अगर स्टॉमिक अलसर हैं गेस्ट्रिक अलसर हैं या डिविडिनिर अलसर हैं तो हो सकते हैं उससे उस पेशन को ब्लीडिंग हो तो bleeding blood in stool को कहते हैं milina या malina भी इसे कहते हैं blood in stool इसको malina कहते हैं अगर आपके blood में जो आपके stool में अगर blood darkish color का हो कि वो सخت red हो तो ये क्या होगा इसका मतलब होगा कि आपका कोई gastric ulcer है या gastric bleeding हो रही है अगर उसमें fresh blood है तो इसका मतलब होगा कि ये intestinal bleeding है तो blood in stool को कहते हैं malina और इस तरह के patient का जब blood last होगा तो जहरी बात हैं उसको क्या होगा उसको इनीमिया भी आपके पास वो patient हो सकता है और last of appetite तो appetite इसलिए last होगा appetite कहते हैं बूग को बूग की कमी इसलिए होगी कि अगर आपको stomach में pain हो रहा है तो आपको ये खुराक लेते हैं gastric secretion और होती है वो pain और exaggerate होता है तो इस condition में पिर आपको बूग भी कम लगेगी तो ये हमारे पास कहता peptic ulcer के symptom थे और ये आपके पास MCQs में इसमें से कोई भी symptom जहें वो आ सकता है इसलिए आप इसको अच्छे तरीके के साथ पढ़ ले अब हमारे पास हैं peptic ulcer के causes तो causes के हैं infection with gram negative helicobacter pylori एक तो ये हैं कि आपका ulcer h pylori की वज़ा से भी हो सकता है h pylori हमारे पास के हैं gram negative bacteria है जो कह करता है gyostomic and intestinal ulcer cause करता है regular use of non-steroid anti-inflammatory drugs जिसमें आपके पास aspirin आते हैं declofenic sodium वगेरा आते हैं तो ये कहें ये NSAID हैं अगर कोई person regularly NSAID यूज़ करता है तो उसको भी ये peptic ulcer हो सकता है अब NSAID किस तरह peptic ulcer cause करते हैं ये next slide में मैं full explanation के साथ आपको बताऊंगा कि NSAID क्यों peptic ulcer cause करते है और आप लोगों ने जो हैं अच्छे तरह के साथ इसको सीखना है क्योंकि ये पिर आपके पास MCQs अक्सर आते हैं इसके बाद severe physiological stress severe physiological stress stressful condition that may cause peptic ulcer include burns, central nervous system, trauma, surgery and severe medical illness देखो अगर आप कोई physiological stress लेते हैं आप depression में हैं stress लेते हैं तो उस condition में भी पिर क्या होता हैं peptic ulcer disease आपको होती हैं क्योंकि आपके gastric secretion होती है आपका stomach होता हैं खाली तो वो क्या करता हैं वो पिर आपके जो stomach lining है और intestinal lining हैं वहाँ पे क्या करता हैं वहाँ पे अलसर कास करता है अब आपको stress किस वज़ा से होता हैं जो अक्सर हमारे पास hospital admit patient होते हैं तो उनको अपनी disease की वज़ा से होता है stress उनको कभी अपनी सर्जी की वज़ा से stress होता है कि मेरी ये सर्जी हो नहीं मेरे ये operation होगा किसी बन की वज़ा से या किसी person को severe medical illness है किसी patient को diabetes है या कोई heart disease के साथ है या किसी और disease के साथ है तो उन condition में patient stress लेते हैं और उन वज़ा से पिर क्या होता है उनको peptic असर हो जाता है और यही reason है कि हमारे पास maximum जब भी आप clinicals पे जाएंगे तो वहाँ जो आपके पास medical patient होगे या आपके पास surgical patient होगे तो उन में जो है वो कह देते हैं वो omeprazole वगेरा यूज़ करते हैं अब omeprazole proton pump inhibitor हैं जो आगे इसी लेक्चर में मैं full explanation के साथ आपको बताऊंगा तो वो reason यह होता है कि उन patient को क्या होते हैं टैप्टिक अलसर होते हैं और जब ये काजिस आपके साथ होंगी तो इसका क्या होगा इसका result क्या होगा increase HCL secretion हर्डरोकलोरिक acid की secretion जएदा होगी जो अलसर कास करेगा in adequate mucosal defense against gastric acid और आपका जो mucos layer है वो आपके पास damage होगा सही से नहीं बनेगा जिसकी वज़ा से acid की protection acid से आपके stomach landing की protection सही से नहीं होगी और आपको क्या होगा अलसर कास होगा अब जो मैंने आपको बताया था कि NSAID किस तरीके से जो हैं पैप्टिक अलसर कास करते हैं तो यहां मैं explanation के साथ बताता हूँ जो हमारे पास NSAID होते हैं जिसमें aspirin diclofenic studium आते हैं जिसके stand करता है non-steroid anti-inflammatory drug जिसमें अक्सर हम जो हैं pain killer यूज़ करते हैं कि induce ulcer by suppressing gastric prostaglandine synthesis reduction of gastric mucosal blood flow तो NSAID कह करते हैं वो दो काम करते हैं एक तो वो prostaglandine secretion को suppress करते हैं अब जो prostaglandine है वो क्या करता है वो आपके body में gastric secretion को inhibit करता है और stomach की lining को protect करता है by producing mucosa gastric mucosal secretion जहें वो stimulate करता है ताके आपके stomach के अंदर एक lining से बन जाए यह जो यलो आपको नजर आ रही है और दूसरा acid secretion कम करता है लेकिन जब आप NSAID लेते हैं तो NSAID क्या करते हैं वो इस prostaglandine को inhibit करते हैं जब वो इसको inhibit करते हैं तो acid secretion आपके पास control नहीं होती और आपका mucos layer नहीं बनता यह दो चीजों की वज़ा से पिर आपको क्या हो जाता है पैप्टिक अलसर हो जाता है तो यह एक रीजन है जिसकी वज़ा से NSAID पैप्टिक अलसर कास करते हैं सेकंड रीजन यह कि यह गेस्ट्रिक मुकोजल बलड फो को कम करता है जब बलड फ्लो आपके पास कम होगी तो मुकोज की production सही से नहीं होगी और आपके पास क्या होगा पैप्टिक अलसर होगा अब हमारे पास हैं ट्रीटमेंट अफ पैप्टिक अलसर जो पैप्टिक अलसर डिजीज जो हम explain कर चुके हैं इसकी ट्रीटमेंट क्या है इसकी ट्रीटमेंट हमारे पास इससे पहले एक बात बता दूँ कि जो एंसेट का अभी मैंने आपको कहानी बता ही तो यह आप M.C. की उसके लिए लाजमी याद रख ले अब ट्रीटमेंट है पेप्टिक अलसर की सबसे पहले तो आप इसके लिए एंटिबायाटिक यूज़ करेंगे कि आपके पास अलेको बेक्टर पाइलोरी इनफेक्शर एरडिकेट हो जिसके लिए हमारे पास सिप्रफ्लक्ससीन एटसेटर जो और भी ड्रग्स हैं वो कै इसके लिए यूज़ होते हैं सिप्रफ्लक्ससीन होगी है और भी जो हमारे पास एंटिबायाटिक हैं जो antibiotic lecture में मैं already explain कर चुका हूँ सेकंड क्या होगा reducing secretion of gastric acid with use of proton pump inhibitor और H2 receptor antagonist सेकंड आपने HCL की secretion को कम करना है या तो आप proton pump inhibitor यूज करेंगे या H2 receptor antagonist यूज करेंगे जो आने वाले slide में हमने दोनों drugs को explain करना है यह हमारे पास कलास हैं proton pump inhibitor भी एक कलास हैं ड्रक्स का और H2 receptor antagonist भी हमारे पास ड्रक्स की एक कलास है इसके बाद third आपने क्या करना है providing agent that protect the gastric mucosa from damage such as mist prostole and sacral fate तो क्या करना है आप कोई इस तरह agent यूज करेंगे जो क्या करेगा जो gastric mucos layer को acid की secretion से acids के attack से बचाएगा और fourth क्या करना है आपने neutralizing gastric acid with non-absorbable antacid fourth यह है कि चुंके आपके stomach में acid secret हो गई तो इसके लिए आप कुछ इस तरह का basic alkaline ham fluid वगेरा लेते है alkaline ham medicine लेते हैं ताके वो acid को किसी भी तरह के साथ neutralize कर सके कि वो stomach lining को damage ना करे तो यह हमारे पास कहें treatment of peptic ulcer है जो आप याद रख ले अब हमारे पास आजाते हैं drugs भी जो peptic ulcer और gherd में use होते हैं peptic ulcer explain कर लिया gherd का भी मैंने आपको कह दिया gastro isophagal reflex disease जो हमारे पास हैं तो इसके लिए antacid यूज़ होते हैं जो acids को neutralize करें mucosal protective agent होते हैं जो आपके stomach intestine lining को protect करें proton pump inhibitor होते हैं जो आगे हम जाके हम explain करेंगे कि यह क्ये करते हैं यह hydrogen hcl की secretion को stop करता है s2 receptor antagonist भी हमारे पास hcl की secretion को stop करते हैं प्रोस्टा glandine भी यूज़ होते हैं और antimicrobial भी यूज़ होते हैं तो चुनके इस unit का third part भी already मेरे चनल पे मुझूद हैं तो यह four अभी हम explain करेंगे यह दो remaining जो हैं यह हमने इस unit के remaining part में explain किये हैं अब हम आ जाते हैं किस चीज़ पे drug which neutralized acid antacid पे आ जाते हैं antacid attempt to chemically neutralized atomic acid देखो जिस तरह हमने FSE में हमने metric में पढ़ा था कि acid जो हैं उसको हम base के साथ क्या करते हैं neutralize करते हैं जो neutralize reaction था हमारे पास जिसमें acid base मिल जाता हमारे पास और water आ जाते हैं जिसकी वज़ा से हमारे पास acid क्या हो जाता neutralize हो जाता है अब अगर किसी परसन को pubtic ulcer disease हैं, gastric acid disease हैं किस वज़ा से कि उसका acid secretion जएदा होती हैं या उसका acid उसके stomach lining को नुकसान पहुंच जाता हैं तो उस condition में हम antacid यूज़ करते हैं और antacid क्या करते हैं, वो chemically neutralize कर लेते हमारे stomach के acid को, HCL को these drugs contain a base such as carbonate or hydroxide combined with aluminium magnesium or calcium the base combined with excess hydrogen iron in stomach and thus increase the pH, increase the pH का मतलब कहें कि acidity का कम होना, तो जो हम antacid वो हैं कि जिसमें हमारे पास aluminium or hydroxide आता हैं, यहां पर आप देख सकते हैं तो वो HCL के साथ मिलके के कर लेते हैं, stomach acid को neutralize कर लेता हैं stomach की acidity को कम कर लेते हैं, और pH को बढ़ा लेता हैं, तो यह इसमें आपने confuse नहीं होना, increase pH का मतलब है, low acidity लेकिन, यहां पर इन्होंने MCQs की एक important बात की हैं कि चुँके हर ड्रग के अपने side effect भी होते हैं, adverse effect भी होते हैं जो हमारे पास क्या हैं, जो aluminium containing antacid हैं, तो वो क्या करता हैं, वो constipation कास करता हैं, constipation is the most common side effect associated with aluminium containing antacid तो जिस patient को क्या हैं, उसको peptic ulcer disease भी हैं और उसको constipation भी हैं, तो उस condition में हम aluminium containing antacid use नहीं करेंगे, दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा हमारे पास important बात यह हैं, कि जो magnesium containing preparations होंगे antacid होंगे, तो वो हमने daria के patient में use नहीं करने तो इसमें आप MCQs के लिए यह याद रख लें, कि aluminium containing antacid होंगे तो यह हम daria के patient में use करेंगे, और जो हमारे पास magnesium containing होंगे, तो हम वो constipated patient में use करेंगे, तो यह आप MCQs के लिए याद रख लें, अब antacid का mechanism of action क्या हैं, चूंकि हमारे पास हर drugs की अपना mechanism of action होता है, they achieve their effect by neutralizing gastric acid, inhibit gastric acid secretion or protect gastric mucosa तो इनका mechanism of action यह है, यह इस तरह काम करते हैं, कि यह acid secretion को क्या कर लेते हैं, उसको neutralize कर लेते हैं, और आपके पास gastric acid की secretion को inhibit भी करते हैं, और mucosa, gastric mucosa को इस तरह वो protect करते हैं, कि जब आपके पास acid neutralize होगा, तो वो क्या करेगा, वो आपके gastric lining को, जो हाम भी नहीं करेगा, उसको नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा, इसके बाद हमारे पास है indication, indication क्या होते हैं, किसी भी drug की indication का मतलब यह हैं, कि यह हम कब यूज करेंगे, तो अगर आपको indigestion होती है, या reflex asophagitis होता है, कि आपके gastric content ऊपर एसोफेगस की तरफ आते हैं, या आपके stomach जो है, उसमें peptic ulcer के साथ आपको pain होता है, या burning होती है, या peptic ulcer है, तो उस condition में हम क्या करते हैं, यह antacid use करते हैं, इसके बाद हम आ जाते हैं, mucosal protective agent, वो agent जो आपके, जो है stomach के lining, mucos membrane की protection करते हैं, drugs which provide a physical barrier like sacral fate and bismet sub silicate, यह कहें, यह आ ऐस तरह करते हैं, कि देखो आपकी यह stomach है, तो यह उसमें कह कर लेते हैं, यह उसमें internal lining सी बना देते हैं, यह stomach में internal lining सी बना लेते हैं, और जब पिर acid आता हैं, तो यह कह करते हैं, यह layer इसको, यह पीछे जो stomach वाली layer को protect करता है, तो यह हमारे पास कहें, यह mucosal protective agents है, इसको cytoprotective compound भी कहते हैं, cytoprotective मतलब कि यह आपके stomach के cell को protect करते हैं, तो यह कह करते हैं, enhanced mucosal protection mechanism, preventing mucosal injury, reducing inflammation, and healing existing ulcer, तो यह इनके function हैं, आप MCQs के लिए याद रख ले, के mucos membrane के injury को prevent करते हैं, inflammation को कम करते हैं, और heal करते हैं ulcer को, जो आपके पास already cause हुआ हैं, किसी भी reason की वाज़ा से, sacral fate is a disaccharide that exerts a cytoprotective effect on the stomach mucosa, sacral fate may form a protective gel that adhere to ulcer and shield them from content of stomach, अगर किसी परसन को stomach या intestinal या peptic ulcer हुआ है, तो ये sacral fate के करता हैं, ये चुए के हमारे पास dice कराडे, ये वहाँ पे bind हो जाता है, वहाँ पे ये bind हो जाता है, और stomach content को उसकी तरफ पहुचने नहीं देता, जिसकी वज़ा से आपके पास stomach ulcer heal हो जाता है, वो cure हो जाता है, दूसरा हमारे पास bismut sub silicate bismut sub silicate जो हमारे पास है bismut sub salicylate ये क्या करता है, effective heal peptic ulcer को heal करता है has antimicrobial action भी इसका है, ये जो अगर कोई infections की वज़ा से हैं तो उसको भी heal करता है inhibit the activity of pepsin pepsin की activity को inhibit करता है, क्यूंकि आपके पास pepsin की activity के लिए भी acid की जरूरत है और already acid की वज़े से आपको ulcer हुआ है, तो ये pepsin की activity को inhibit करता है increase secretion of mucos and interact with necrotic mucosal tissue to coat and protect the ulcer crater, कह करता है कि ये आपके पास mucos secretion को increase करता है, और जिस जगा पे आपको ulcer है, तो उस जगा की protection भी आपके पास कह करता है ये mucosal protective agent जो हमारे पास name से है, बिसमत सब salicylate, सही है, तो ये आप MCQs के लिए ये चीज़े याद रख लिए इसके बाद हमारे पास दो जो के आमारे आर लास्ट पार्ट है, इस लेक्चर का के proton pump inhibitor and hydrogen H2, सोरी, H2 receptor blocker, तो proton pump inhibitor में हमारे पास आता है, और में प्रजोल, लीजोन प्रजोल, सही है, इसके बाद पेंटो प्रजोल, ये different name से हमारे पास आते हैं, सही है, इसके बाद सिमेटरडी, ये H2 receptor blocker जो हमारे पास हैं, तो सिमेटरडीन, रेंटरडीन, फिमेटरडीन, रिजोटरडीन, तो ये हमारे पास के हैं, ये H2 receptor blocker हैं, तो proton pump inhibitor क्या करते हैं, जिस तरह मैंने आपको start में बैता रहा था, कि PPI या प्रोटान pump inhibitor के बारे में, हम आगी जाके पढ़ेंगी, तो अब मैं यहां पे आपको पढ़ा दू, proton pump inhibitor इन्तिहाई important part हैं, क्योंकि SM Secures भी आते हैं, और future में जहां पी भी आपने clinical करेंगे, ये ड्रग्स आपको हर जगा पे मिलेगी, उमेपरजोल के नाम से, ईस्वे मेपरजोल के नाम से अक्सर आते हैं, राइजिक के नेम से भी ये आते हैं हमारे पास, PPI proton pump inhibitor drug inhibit the hydrogen potassium ATPase enzyme responsible for the secretion acid from gastric parietal cell of the stomach, तो ये बाते जो है, ये आरेडी हम इस unit के first part video lecture में explain कर चुके हैं, जो मेरे चनल पे मुझूद हैं, जिसको आप सर्ज भी कर सकते हैं, कि gastro intestinal drugs by farman KMU, अगर आप लोगों ने चनल subscribe किया है, तो उसमें भी फर्मकालोजी के प्लेलिस्ट पे आप चेक कर सकते हैं, कि हमारे stomach में जो parietal cell होते हैं, वो HCL secret करते हैं, अब parietal cell पे वहाँ पे ये एक enzymes होता है, hydrogen potassium ATPase enzyme, जो वहाँ पे hydrogen potassium pump होते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो hydrogen को बाहर की तरफ लेते हैं, hydrogen potassium को अंदर की तरफ लेकर जाते हैं, और इस तरह आपके पास acid secretion होती है लेकिन जो proton pump inhibited drugs होते हैं तो वो कह करते हैं वो hydrogen potassium ATPase enzyme को inhibit करते हैं proton pump को inhibit करते हैं और आपके पास acid secretion control होती है for the best result take the proton pump inhibitor अच्छा इसके अब common side effect कौन से हैं हेडिक हो सकता है नाजिया, डायरिया, abdominal pain, fatigue, dizziness, सरका चक्राना, constipation यह कहीं यह आपके पास side effect हो सकते हैं common proton pump inhibitor के adverse effect भी हैं तो यह इसके साथ हो सकते हैं तो आप यह MCQs के लिए याद रख ले यहां पे एक important बात कही है उन्होंने के for the best result take proton pump inhibitor 30 minutes before you eat a heavy meal this gives the medication enough time to shut down the acid pump that cause heartburn सही है, तो आपने काने से 30 minutes पहले यह proton pump inhibitor medicines लेनी हैं ताके आपके पास वो pump is shut down हो, वो close हो और acid secretion आपके पास control हो अब आगे जाके हम और भी explain करते हैं proton pump inhibitor को proton pump inhibitor bind to hydrogen potassium ATPase enzyme system of the parietal cell and suppress the secretion of hydrogen ion into gastric lumen, inhibit gastric acid secretion तो यह बात मैंने आपको बता दी कि यह क्या करते हैं, यह इस enzyme के साथ attach होते हैं और proton pump जिससे hydrogen ion की secretion होती हैं और जो acid बनाता है, gastric acid बनाता है तो यह क्या करते हैं तो यह उसको suppress कर लेते हैं, आपके पास acid secretion नहीं होता और इसी तरीके से आपके पास peptic ulcer की treatment हो जाती हैं The membrane bond proton pump is the final step in the secretion of gastric acid more effective than H2 antagonist in suppressing gastric acid production and healing peptic ulcer देखो जो हमारे पास H2 antagonist जो आगी जाके हम explain करेंगे तो उससे proton pump inhibitor जएदा effective हैं दूसरी बात मैं आपको बताता चुनूँ कि जो proton pump inhibitor के जो tablet होते हैं तो यह intercoded होते हैं और यह stomach में से गुजर के डियोडिनम में यह active farm में आ जाते हैं और पिर क्या होते हैं पिर यह parietal silk पे action करके proton pump को कह कर लेते हैं block कर लेते हैं और आपके पास acid secretion नहीं होती हैं जब acid secretion आपके पास control होती हैं तो क्या होता है फिर आपके पास जो burning होती हैं जो इलसर वगिरा होते हैं वो controller होता हैं proton pump inhibitor are product with acid resistant entering coating to protect them from premature degradation by gastric acid यह बात मैंने आपको बता दी कि इसके ऊपर enteric quotation होती हैं जिसकी वज़ा से यह आपके पास बचा रहता हैं gastric acid की degradation से the coating is removed in the duodenum and the product is absorbed and transported to parietal cell और यह जो आपके पास coating यह removed हो जाती हैं duodenum में और यह parietal cell की तरफ transport होके उस पे अपना action करता हैं there it is converted into active farm which forms a stable covalent bond with hydrogen potassium ATP और यह क्या होते हैं कि यह parietal cell की तरफ जाके वहाँ पे covalent bond बनाता है hydrogen potassium ATPase enzyme के साथ और फिर इसका फाइदा क्या होता हैं इसका फाइदा यह होते हैं कि यह 18 गैंटे तक acid secretion को control रखता हैं जिसकी वज़ा से आपका आपका पैप्टेक अलसर क्या होता है गैस्टेक से क्रीशन नहीं होती और उस वज़ा से फिर आपका पैप्टेक अलसर वो के और होता हैं उसके treatment होती हैं तो E-M-C-Q उसके लिए आप याद रख लें कि पेटर प्रोटन इंहीबिटर हमने 30 गैंटे काने से पहले यूज़ करने हैं 18 गैंटे तक यह अपना काम करता हैं कि यह जिस enzyme को block कर ले फिर वो उसकी वापस re-sensitization जो हैं वो 18 हर्स के बाद होती हैं और यह 90 परसेंट तक जो है acid secretion को inhibitor रखता हैं इसलिए यह हमारे पास जएदा effective as compared to S2 antagonist S2 antagonist भी वो भी हमारे पास peptic ulcer में user होती हैं इसके therapeutic uses क्या हैं कि the superiority of proton pump inhibitor over the S2 antagonist for suppressing acid production and healing peptic ulcer has made them the preferred drug for कि यह क्या करते हैं कि यह acid की suppression और healing peptic ulcer में S2 antagonist से काफी अच्चा काम करता हैं और इस वज़ा से यह हमारे पास stress ulcer की treatment में भी यूज होता है eris you asophagitis are active due journal ulcer के आपके पास इस तरह का ulcer है कि उससे bleeding होती है उसके treatment में भी यूज होता हैं और जो हमारे पास pathological hyper secretory condition हैं जिसे कहते हैं जिसे कहते हैं acid mucosa को damage करके peptic ulcer cause करेगा तो उस syndrome में भी कह करते हैं उस syndrome में भी आपके पास proton pump inhibitor use होते हैं to treat peptic ulcer disease इसके बाद approved further treatment of gut and have again favor over H2 antagonist proton pump inhibitor reduce the risk of bleeding from the ulcer caused by aspirin and other NSAID कि आप किसी patient को ulcer है उसके बावजूद भी वो aspirin या NSAID वगेरा यूज करता है जिसकी वज़ा से उसके ulcer से bleeding का खत्रा है तो आपके पास अगर due to ulcer इस condition में है कि उससे bleeding वगेरा होती है तो उसके treatment में भी पिर हमारे पास proton pump inhibitor काफी अच्छा जहें अपना response चो करते हैं यूज विद एंटी माइक्रोबल रेमें टू इरेडिकेट एश पायलोरी और हमारे पास किसी person को एश पायलोरी है तो उसके हम कह करते हैं कि एंटी बायाटिक के साथ इसको यूज करते हैं और ये आपके पास एश पायलोरी के infection को खत्म करके पैप्टिक ulcer को treat करता है तो ये हमारे पास proton pump inhibitor के therapeutic uses थे MCQs के लिए आप इनको याद रख ले अब हम आ जाते हैं जो last slide है हमारे पास इस lecture का के mechanism of action of S2 blocker S2 blocker जो भी वो कहें वो भी हमारे पास पैप्टिक ulcer में यूज होते हैं देखो histamine stimulate specific receptor on stomach parietal cell to increase gastric acid secretion हमारे stomach में histamine receptor होते हैं और वो acid secretion को increase करते हैं acid secretion करते हैं हमारे stomach में तो S2 receptor blocker क्या है कि these histamine receptor are classified as S2 receptor और इस histamine के receptor को S2 receptor कहते हैं जो क्या करता है जो आपके पास acid secretion कराता है S2 antagonist या S2 receptor जो हमारे पास S2 blocker हैं वो क्या करते हैं वो इन S2 receptor को block कर लेते हैं जब वो histamine के receptor को block करेंगे तो वो फिर acid secretion आपके पास नहीं कराएंगे जब stomach की acid secretion कंट्रोल होगी या नहीं होगी तो आपके पास peptic ulcer treat होगा सभी है तो ये mechanism हैं हमारे पास S2 blocker का यहां पे जो हैं इनके कुछ side effect है important MSQs के लिए याद रख लें कि इससे आपको headache, nausea, diarrhea हो सकती है abdominal pain हो सकता है, dizziness या constipation आपको हो सकती है एक important MSQs जो मैं आपको बता दूँ अक्सर जो हैं आपके exam में आएगा अक्सर आता भी है कि सिमेटरडीन हमारे पास क्या है सिमेटरडीन हमारे पास जो पिछले slide में मैं आपको बता चुका हूँ वो हमारे पास H2 receptor blocker है लेकिन उसके साथ क्या होता है, gynecomastia is a breast enlargement in men and anti-adronergic property, यह क्या करता है, यह men में breast की development करता है मतलब जो chest होता है, वो बराज हो जाता है और female की तरह लुक देता है, जो आपके पास सिमेटरडीन है यह इसका क्या है, यह इसका adverse और side effect है, यह इसका side effect है दूसरा androgenic property भी इसकी होती है, anti-androgenic property anti-androgenic property वो property है कि जिसकी वज़ा से, अगर आप male है तो उसमें, आप में male sexual character, जहें वो appear नहीं होंगे यह suppress होंगे, यह आप female है तो आपके female तो anti-androgenic property इसकी क्या है, कि यह आपके पास जो testosterone अपना जो काम करते हैं, यह उसको suppress करता है, सिमेटर्डिन, तो यह इसके side effect हैं, तो जब भी आप किसी patient को देंगे तो इससे पहले आपने इसको यह बात आपको बतानी है, कि अगर आपका, अगर कोई sexual activity वागिरा पे, उसमें अगर कमी आती हैं, तो अपने attention नहीं लेनी, यह इस medicines के side effect होते हैं, सही है, यह हमारे पास क्या है, यह H2 receptor blocker जो है, यह उसका mechanism of action है, जो इस picture के तुरू आप देख सकते हैं, और H2 receptor antagonist के therapeutic using हैं, कि यह peptic ulcer में यूज होते हैं, acute stress ulcer में भी यूज करते हैं, इसको use कर सकते हैं, तो इसके use भी proton pump inhibitor की तरह हैं, लेकिन proton pump inhibitor इससे जएदा अच्छे हैं, और आजकर लोग proton pump inhibitor को जएदा prefer करते हैं, as compared to H2 receptor antagonist, तो यह हमारे पास guest pro intestinal drugs के lectures का second part ता, इसका last part और first part आरेड़ी मेरे चनल से में मुझूद हैं, आप लोग मेरे चनल को subscribe करें, बेल का icon प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सकें, ok thank you